नमस्कार किसान भाइयों, देखो मैं अपने खेत में आया हूँ और मैं ये मेरे प्याज है और इसको मैंने 27 अगस्त को लगाया था और काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रही है। तो किसान भाइयों देख लीजिए, अभी इसके अंदर ऐसी कोई प्रॉब्लम मुझे दिख नहीं रही, लेकिन है इसके अंदर प्रॉब्लम। किसान भाइयों मैं इसके अंदर आया तो मैंने देखा इसके अंदर जो हरी सुंडी है वो अभी आना स्टार्ट हो गया। देख लीजिए, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखो ये कहीं कहीं पर ये प्रॉब्लम आ रही है हरी सुंडी की। तो किसान भाइयों मैं इसका अभी से ट्रीटमेंट कर लूँगा ताकि मुझे आगे प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो किसान भाइयों मैं आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ, अगर आपकी फसल में कोई भी माइनर से भी माइनर प्रॉब्लम आपको दिखाई दे तो आप तुरंत उसका समाधान कर दे, तुरंत उसका ट्रीटमेंट कर दे, बिल्कुल भी लापरवाह ना करें। विशेषकर प्याज फसल में अगर इसमें आपने लापरवाह कर दी आज नहीं कल, तो आपको भारी नुकसान चुकाना पड़ सकता है। तो किसान भाइयों मेरा तो यही मानना है कि आप कंटिन्यू इसके ऊपर नज़र रखें। तो किसान भाइयों आपको पता होगा कि अभी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है प्याज फसल में, विशेषकर जलेबी रोग की। उसने पूरा हाहाकार मचा रखा है, किसान अपना खेत जोतने पर मजबूर हो रहे हैं। तो किसान भाइयों इन सभी मुद्दों पर बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि सुंडी का समाधान क्या है, जलेबी रोग क्यों आता है, इसका समाधान क्या है, अगर हमारी प्याज पीली पड़ रही तो उसका समाधान क्या है। इस वीडियो के माध्यम से मैं सब बताऊंगा आपको। वीडियो पर लगातार बने रहें, स्किप ना करें, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है। अगर मेरे चैनल पर कोई भाई नया आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक ये बात पहुंच सके। तो किसान भाइयों सबसे पहले मैं अभी इसके अंदर स्प्रे कराऊंगा हरी सुंडी का, क्योंकि मेरे अभी ये प्रॉब्लम हरी सुंडी की स्टार्ट हुई है। बाकी इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं, ना कोई पीलापन है और ना इसके अंदर कोई जलेबी रोग की समस्या है। देख लीजिए अभी मैं इसके अंदर मेरी स्प्रे अभी चालू है। किसान भाइयों मैं आप लोगों को बताता हूँ, जो किसानों के सामने ज़्यादा फेस आ रही है वो है जलेबी रोग। सबसे पहले हम जलेबी रोग पर बात करते हैं। तो किसान भाइयों जलेबी रोग आता क्यों है और अगर आ जाए तो उसका समाधान क्या है। तो किसान भाइयों मैं आप लोगों को बताता हूँ, बरसात का दौर जारी है, हमारे खेत में जल भराव हो रहा है या नमी कंटिन्यू हमारे खेत में बनी हुई है, उसकी वजह से फंगस बन रहा है, फंगस की वजह से ये जलेबी रोग बन रहा है। तो किसान भाइयों मैं आप लोगों को बताता हूँ, जलेबी रोग नमी के कारण भी बनता है, अगर हमारा बीज अच्छा अच्छा नहीं था उसके कारण भी बनता है, या बीज हमारा बरसात में भीग गया था उसके कारण भी ये बन जाता है। तो किसान भाइयों एक बात और, अगर ये पड़ोस के खेत में और आपके खेत में नहीं है तो भी इसके आने के चांसेस बन जाते हैं 99 परसेंट। तो किसान भाइयों, अगर आपको थोड़ी सी भी शिकायत दिख रही है तो आप अभी से संभल जाए और इसका ट्रीटमेंट चालू कर दे। अगर कहीं कहीं पे, कहीं कहीं पे आपको कोई पौधा दिखाई दे रहा है तो उसको तुरंत पाड़ के फेंक दे, जलेबी रोग की समस्या है, और उसका ट्रीटमेंट चालू कर दे। और मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि आपको क्या ट्रीटमेंट करना है। तो किसान भाइयों, जलेबी रोग के लिए आप नेटिवा या साफ पाउडर ले सकते हो और साथ में वेलिडामाइसिन, इन दोनों का कॉम्बिनेशन करके आप स्प्रे कर दीजिए, आपकी समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। तो किसान भाइयों, आपको अब जल्द से जल्द सचेत हो जाना है, बिल्कुल लापरवाह नहीं करना है। और अब बात आती है हरी सुंडी की। तो किसान भाइयों, अगर किसी किसान भाई के हरी सुंडी स्टार्ट हो गई है, इसके अंदर जो कीड़ा है वो लगना स्टार्ट हो गया है, तो उसका भी समाधान है हमारे पास, क्योंकि मेरी अभी स्प्रे चल रही है स्पेशल इसी के ऊपर, देख लीजिए। तो किसान भाइयों, अगर किसी भाई के सुंडी की प्रॉब्लम है तो आप उसके लिए आप साफ पाउडर और प्रोफेक्स, इन दोनों को मिला के आप स्प्रे कर दीजिए और करीबन सप्ताह में दो बार आप स्प्रे करिए। चार से पाँच दिन के बाद दोबारा से इसका रिपीट कर दीजिए, आपकी ये प्रॉब्लम है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो किसान भाइयों, अगली बात आती है, अगर किसी भाई के जो प्याज है वो पीली पड़ रही है, इसका मुख्य रीज़न सिर्फ यही है बरसात। बरसात की वजह से जब हमारा मौसम खुलेगा तो अगर किसी भाई की पीली भी नहीं पड़ रही तो भी पीली पड़ जाएगी, और किसी की पड़ रही है तो निश्चित तौर पर इसका जो इफेक्ट है हमारी फसल पर आना है बरसात का। तो किसान भाई, उसके लिए हमें डीएपी का प्रयोग करना है और साथ में सल्फर डालना है इसके अंदर। तो किसान भाई, ये दोनों काम कर लेना है और आपकी जो पीलापन है वो दूर हो जाएगा। तो किसान भाइयों, मैंने तीन प्रॉब्लम आपको बताई थी, जलेबी रोग, सुंडी और पीलापन। इन सभी की दवा भी आप लोगों को बता दिए, तो आप ये ट्रीटमेंट कर लीजिए और अपनी फसल को अच्छे से ग्रोथ करिए। धन्यवाद दोस्तों।